Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. First question है, अगर किसी गैस के अणुओं का वर्ग माध्य मूल वेग जो आरएमएस वैल्यू है वो वी है, बिना ताप बदले, मतलब ताप को टेम्परेचर को अनचेंज रखना है, अगर किसी गैस के प्रेशर को हमने डबल कर दिया तो उसका अब V R M S value कितना हो जाएगा? आधा हो जाएगा, दुगना हो जाएगा या चार गुना हो जाएगा या अनचेंज रहेगा? तो देखो, जो वी आर एम एस होता है किसी गैस के लिए, उसका फॉर्मूला क्या होता है? थ्री आर टी बटे एम, ठीक है। यानी कि वो गैस कांस्टेंट तो सबके लिए आर इक्वल, यानी कि वो केवल टेम्परेचर पे उसे अफेक्ट कर सकता है और उस गैस का जो एटॉमिक मास होता है वो अफेक्ट कर सकता है। इन्होंने कहा है कि बिना ताप बदले, मतलब ताप भी कांस्टेंट रहा है, तो जो प्रेशर होता है, इस फॉर्मूले में कहीं प्रेशर आ रहा है, मतलब प्रेशर से इंडिपेंडेंट होता है, प्रेशर का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो वो जो इनिशियली था वही फाइनली होगा, यानी कि वी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्रिटिकल टेम्परेचर वह टेम्परेचर है, बेसिकली यहाँ पे क्रिटिकल टेम्परेचर का डेफिनेशन पूछा है। तो अगर आपको डेफिनेशन पता है, और एक चीज़ और इस तरह के क्वेश्चन को करने में आप केयरफुल रहना कि इनके ऑप्शन की फ्रेमिंग थोड़ी लॉजिकल होती है, तो आप इसको आराम से पढ़ना। तो डेफिनेशन क्या होती है कि that temperature above which a gas can not liquefy by pressure alone. तो इसका मतलब है ऐसा ताप है, मतलब वो ताप का पीक है, उससे ऊपर टेम्परेचर अगर होगा तो वो गैस केवल प्रेशर के द्वारा लिक्विफाई नहीं करी जा सकती है। अब आपने फर्स्ट ऑप्शन जैसे ही पढ़ा कि जिसके ऊपर, आप सोचो कि चलो हो गया, लेकिन यहाँ पे नहीं शब्द दिया ही नहीं है, इसीलिए मैंने कहा था कि क्वेश्चन को, ऑप्शंस को केयरफुली पढ़ना है। ये कह रहा है कि जिसके ऊपर गैस लगाकर द्रवित किया जा सकता है, जबकि डेफिनेशन कहती है कि नहीं किया जा सकता है, उससे नीचे करा जा सकता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा, जिसके नीचे केवल दाब लगाकर गैस को लिक्विफाई करा जा सकता है। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो गया, ठीक है। अब ये तो हो ही नहीं सकता कि बॉयल के नियम का ओबे करती है, उस पर तो कभी कर ही नहीं सकती। और एक बात और, जो क्रिटिकल टेम्परेचर होता है वो ऑलवेज लेसर देन होगा बॉयल्स टेम्परेचर, ठीक है। और जैसे ऐसे क्वेश्चन airforce के फेवरेट होते हैं, जैसे ट्रिपल पॉइंट बहुत पूछता है, ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर, या तो सीधा उसका डेटा पूछ लेगा या फिर ऐसे, ऐसे इसी तरह से फ्रेमिंग कर देगा, चार स्टेटमेंट देगा, कहेगा कि बताओ कि ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर। तो वो आपको पता हो कि ऐसी स्टेट होती है किसी भी लिक्विड की जिसमें वो तीनों ठोस, आइदर द्रव और गैस, तीनों का इक्विलिब्रियम रहता है उस पे, उस टेम्परेचर पे या प्रेशर पे। तो वो टेम्परेचर भी पूछा गया है और अब तो प्रेशर भी पूछने लगे हैं। अगर आपको नहीं पता है तो वाटर का ट्रिपल पॉइंट पूछा जा सकता है, जो नेवी के EXAMS में बहुत बार पूछा गया है। तो अगर सेंटीग्रेड में ऑप्शंस हैं तो zero point zero one degree centigrade, अगर केल्विन में है तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन सिक्स केल्विन, और अगर फ़ारेनहाइट में भी मे भी हो सकते हैं तो thirty two point zero one Fahrenheit. Electromagnetic wave जितनी भी होते हैं उनसे क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली बनते हैं, आप लोग ऑब्जर्व कर रहे हो, इतने मॉक टेस्ट में करवाता हूँ। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि क्रिस्टल का जो कंस्ट्रक्शन होता है उसमें कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यूज़ करा जाता है। तो जो एक्स रेज होता है, इसको आप याद रखना, एक्स रेज जो होता है वो क्रिस्टल कंस्ट्रक्शन में यूज़ होता है। एंड सेकंड थिंग, जबकि आप देख रहे हो कि जो पेनेट्रेटिंग पावर है गामा की कंपैरेटिवली अधिक है, बट अगर क्रिस्टल कंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन आ जाता है तो आप ये अपने मन से नहीं सोचने लगना कि सबसे ज़्यादा जिसका पेनेट्रेटिंग होगा वही करेगा।
एंड सेकंड थिंग ये कि एक्सरेज से क्वेश्चंस आएंगे, आपको ऑप्शन होंगे कि X rays can not penetrate, option होगा लकड़ी, कागज, इस तरह से वुड, और, और एक ऑप्शन होगा लेड, एल ई ए डी। तो लेड होता है उसको बहुत डेंस होता है, तो एक्सरेज लेड को जो है पेनिट्रेट नहीं कर सकती हैं। और अगर लेड ऑप्शन में नहीं होगा तो वहाँ ऑप्शन में क्या होगा, वहाँ ऑप्शन में होगा बोन यानी कि हड्डी, ठीक है। इनको जो है एक्सरेज उन, इनको जो है पार नहीं कर सकती हैं, ठीक है, याद रखना। बॉयल के नियम का पालन करने वाली गैस के लिए पीवी और पी के बीच में कौन सा ग्राफ होगा? तो ग्राफ वाला वीडियो किस वीडियो में, I think मुझे वो वीडियो का नंबर याद नहीं है, लेकिन मैंने सारे ही ग्राफ पी और वी का, पीवी और वी का, जितने भी ग्राफ के क्वेश्चन करा रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में अगर लिंक दे दूंगा मैं। तो अगर ये प्रेशर और पीवी के ग्राफ की बात करें तो ये क्या हो जाएगा, इसके पैरेलल हो जाएगा, एक्स एक्सिस के अलोंग जो है पैरेलल हो जाएगा, मतलब पी एच के, अगर ये पी एक्सिस के समांतर सरल रेखा, ठीक है। एक स्प्रिंग से लटके द्रव्यमान की फ्रिक्वेंसी एन वन है, स्प्रिंग को दो इक्वल पार्ट्स में कट करा गया तो और उसी से लटका दिया गया, तो द्रव्यमान को लटकाने पर उसकी फ्रिक्वेंसी जो है एन टू हो गई। तो हमें रेशियो फाइंड करना है फाइनल और इनिशियल का। ऑप्शन है दो, एक बटे दो या एक बटे अंडर रूट दो या अंडर रूट दो। तो देखो आपको बस इसके लिए एक तो फॉर्मूला पता हो, वो तो सेकेंडरी है, बट प्राइमरी थिंग क्या है यहाँ पे कि आपको पता हो कि अगर स्प्रिंग को हम एन पार्ट्स में कट करते हैं तो जो स्प्रिंग का जो बल नियतांक होता है वो आपका उतना ही गुना, जैसे तीन पार्ट्स में इक्वल पार्ट्स में कट करा गया है तो ईच पार्ट्स का आपका थ्री के थ्री के होगा अगर इनिशियली के था। सिमिलरली इस क्वेश्चन में दो पार्ट में कट करा गया है तो फिर जो दोनों पार्ट्स होंगे उनका जो फोर्स कांस्टेंट होगा वह टू के टू के हो जाएगा। बस अब एक बात ध्यान से मेरी बात समझना, बस अगर आप समझ जाओगे तो फिर वहाँ तो कर ही लोगे। जो टी बराबर होता था फॉर्मूला क्या होता था, two pi under root M upon K, ठीक। अब हमें यहाँ पे टी नहीं चाहिए, हमें यहाँ पे टी की जगह पे आवर्तकाल की जगह पे आवृत्ति चाहिए, फ्रिक्वेंसी चाहिए। तो आपको पता है कि आवर्तकाल की इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, टी बराबर एक बटे एन लिख सकते हैं, यानी कि अगर यहाँ से हम एन का फॉर्मूला लिखेंगे, आवृत्ति का लिखेंगे, तो वो पूरा व्युत्क्रम हो जाएगा, रेसिप्रोकल कर देंगे इसका, के ऊपर चला जाएगा और एम नीचे रह जाएगा, ठीक है। अब हमने देखा कि जो फ्रिक्वेंसी है वो उसके फोर्स कांस्टेंट के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर रूट के। अब दो पार्ट्स में कट करा गया है तो सेकंड वाले का टू के हो जाएगा, अगर सेकंड वाले का टू के हो जाएगा और फर्स्ट वाले का के रहेगा और इसके स्क्वायर के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो रेशियो हमारा क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन हमें दिख गया। तो देखो इतना ही ईजी था, लेकिन अगर ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अगर आपकी है।
किसी बर्तन में बंद वायु का एक वायुमंडलीय दाब यानी कि जो एटमॉस्फेरिकल प्रेशर है वो एक का एक्सपेंड होकर वॉल्यूम 25 लीटर से बढ़कर 225 लीटर हो जाता है, तो वर्क डन, बहुत बहुत सुंदर क्वेश्चन। वर्क डन क्या होता है? पी डेल्टा वी, पी और जो चेंज इन वॉल्यूम हुआ है V two minus V one. अब यहाँ पे थोड़े चैलेंजेस हैं, वो चैलेंजेस आपके हो सकते हैं। आपको अगर जितने भी ये मात्रक होते हैं इनकी सारी ही C G S M K S इनके वो पता है तो। अब जैसे यहाँ पे एक वायुमंडलीय दाब है, ऑप्शन जूल में है, तो कैसे हो सकते हैं, यहाँ पे प्रेशर का रियल मात्रक रखना पड़ेगा क्या, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। वो कैसे लिखते हैं, उसमें हम दस की पावर पाँच से गुणा करके उसको कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको अभी अगर आप जान रहे हो तो ये बहुत गलत है, ये सब पहले से पता हो। इसी तरह से सिमिलरली यहाँ पे वॉल्यूम का डिफरेंस लिखना है, कितना एक्सपेंड हुआ है, पच्चीस से दो सौ पच्चीस हुआ है तो डिफरेंस कितना हो जाएगा दो सौ का, दो सौ इंटू ये लीटर है तो दस की पावर माइनस तीन से गुणा कर दिया। अब देखो आप दो सौ है, अब दो सौ दस की पावर पाँच था और ये दो जुड़ जाएंगे तो दो गुणा दस की घात सात हुआ, दो गुणा दस की घात सात और इंटू ये दस की पावर माइनस तीन, तो दो गुणा दस की घात घात चार आएगा, यानी कि डी हमारा राइट आंसर हो गया। देखो ये क्वेश्चन ऐसा है, मैं आपको बताऊं, पहले तो कोई चीज़ मैं कंफर्म नहीं बता सकता क्योंकि airforce का पेपर ऑनलाइन होता है, वो घर के लिए नहीं मिलता है, जो स्टार टेस्ट होते हैं, दिल्ली की बात अलग है। अब उन स्टार टेस्ट में क्या होता है कि जो लड़के आते हैं वो आके बताते हैं कि मेमोरी बेस्ड की ये क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन आया था, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ ये जो क्वेश्चन है सेम डेटा के साथ रिपीट हो रहा है, मतलब अल्टरनेट, अगर, अगर दो हज़ार एक में आया फिर तीन में आएगा, मैं एक बात बता रहा हूँ, तीन में आया तो फिर पाँच में ऐसे आ रहा है, तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपकी बार आपको देखने को मिल जाए सेम डेटा के साथ। तो क्या हो जाएगा, दो गुणा दस की घात चार, पच्चीस से दो सौ पच्चीस होना।
अगर किसी कार का वेग तीन गुना करा जाए तो उसको रोकने के लिए आवश्यक दूरी कितनी होगी? तो देखो वैसे तो इसको देख के ही करना है कि तीन गुना हुआ है तो नौ गुनी हो जाएगी, चार गुना होता तो सोलह गुनी हो जाती, लेकिन कैसे, जो दूरी होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वेलोसिटी के स्क्वायर के, ठीक है। अब लेकिन कैसे ये बताओ कि we square final velocity होती है और you, you initial velocity होती है। अब रुका है मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन है तो माइनस आ गया बीच में टू ए एस लगा, फाइनली रुकने के लिए ये जीरो हो जाएगा क्योंकि रुक तभी पाएगा जब फाइनल वेलोसिटी जीरो हुई। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि you square जो है वो बराबर हो जाएगा टू ए एस के। तो यहाँ से अगर ये तो कांस्टेंट है तो you square और एस में जो रिलेशन है वो ये वाला आता है। तो याद रखना अब डिस्टेंस जो है वो इस सीधा स्क्वायर कर देना है। तो अगर तीन गुना करा गया है वेग तो नौ गुनी हो जाएगी। किसी विद्युत चुंबकीय तरंग जिसकी वेवलेंथ तीस सेंटीमीटर है, इन चीज़ों पर बड़ा ध्यान दिया करो, और वेग जो है वो मीटर पर सेकंड है, बस इन्हीं का तो खेल है, बाकी फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला तो सबको पता होगा। तो वेलोसिटी बराबर होता क्या है, फ्रिक्वेंसी इंटू वेवलेंथ ही तो होता है। तो यहाँ से अगर फ्रिक्वेंसी निकालेंगे तो वेलोसिटी में और वेवलेंथ का डिवाइड कर देंगे। अब चैलेंज क्या है, वेलोसिटी है तीन गुणा दस की घात आठ, चलो मीटर पर सेकंड है तो इसको भी सेंटीमीटर को मीटर में बना दो, तो तीन में कितने से गुणा कर देंगे, दस की घात माइनस दो से, यानी कि सौ से डिवाइड कर देंगे।
तभी तो वो बन पाएगा। अब देखो ध्यान से देखना, अब अगर हम बात करें तो ये जो तीन है वो तीन से कट गया, यानी कि हमें दस क्या मिला, ऊपर दस की घात आठ है, ऊपर कितना है दस की घात आठ, और ये नीचे से दस की घात एक बचेगा माइनस का ऊपर जाके वो भी जुड़ जाएगा, यानी कि आंसर हमारा दस की घात नौ आया।
कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं दिख रहा है तो दस की घात नौ है। अब आप ये कंफ्यूज मत होना कि ये एम लगा हुआ है, देखो यहाँ पे पाँच तो आने का कोई सवाल ही नहीं क्योंकि सीधा सीधा दस की पावर में आ रहा है। या ये क्वेश्चन आपको ये भी सिखाता है कि क्वेश्चन तो ईजी था, लेकिन क्या होता है लड़का नन ऑफ these mark करने में बड़ा यार घबराता है कि नन ऑफ these नहीं हुआ, हो सकता है कैलकुलेशन गलत हुई हो। तो अगर आपके सारे फंडे क्लियर हैं तो नन ऑफ these भी पच्चीस में से एक आध हो सकता है कोई क्वेश्चन जो नन ऑफ these हो। हाइगेंस नेत्रिका में दो समोत्तल लेंसों के बीच की दूरी होती है। अच्छा क्वेश्चन है, हाइगेंस थे, उन्होंने कंस्ट्रक्ट किया था आई पीस, उन्हों-, उसमें उन्होंने दो पीस लिए थे, दो प्लेनो कन्वेक्स लिए थे, एक की फोकल लेंथ थ्री एफ थी और एक की एफ थी, उन दोनों को टू एफ डिस्टेंस पे रखा था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। याद रखना अगर हाइगेंस का जो आई पीसेस का क्वेश्चन आ जाए तो दो प्लेनो कन्वेक्स लेंस है, उनके बीच की डिस्टेंस पूछी जा सकती है, याद रखना टू। प्रकाश की किरण की जो वेवलेंथ है वो इतनी है zero point zero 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 six metre, ये किसके इक्वल है? तो देखो सबसे पहले ये क्वेश्चन ईजी है, लेकिन बस थोड़ा कैलकुलेशन आप, अ, केयरफुली करना।
दो और दो चार और एक पाँच, यानी कि इसको हम छः गुणा दस की घात माइनस पाँच, यानी कि अगर दस की घात पाँच से डिवाइड कर देंगे तो डेसिमल ख़त्म। अब एक बात बताओ, अब इसमें ये चैलेंज है कि ये पता है कि नहीं, सारे ऑप्शन किसमें है, माइक्रोन। तो एक एक माइक्रोन बराबर कितना होता है, दस की घात माइनस छः मीटर। तो अगर एक मीटर की बात करेंगे तो वो दस की घात छः माइक्रोन हो जाएगा। तो ten to the power six का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से हमें दस मिलेगा, यानी कि साठ साठ वाला मेरा आंसर करेक्ट हो गया। C option is the right answer. ये चीज़ें पता होनी चाहिए, ये जो कन्वर्सेशन होते हैं, एंगस्ट्राम हुआ, नैनोमीटर, मीटर, ये मिलीमीटर, ये सारे चीज़ें आप अपने क्लियर रखना, ठीक है। कोई बच्चा किसी शक्तिशाली पटाखे के फटने के चार सेकंड के बाद किसी खड़ी चट्टान के कारण प्रतिध्वनि सुनता है, बच्चे से चट्टान की डिस्टेंस क्या होगी? आपने कभी-कभी मूवीज़ में देखा होगा कि बहुत सारी मूवी में ऐसा बोलता है वो I love you, फिर उधर से रिटर्न होके आता है, तो वो प्रतिध्वनि जो उसका जो साउंड का जो रिफ्लेक्शन होता है उसी पे बेस्ड ये क्वेश्चन है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, इसमें ये समझना है, पहले तो इसको बहुत जल्दी कर पाओगे आप। आपको पता हो बेसिक, सबसे बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, चाल बराबर क्या होता है, वेलोसिटी जो होती है वो डिस्टेंस ओवर टाइम, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। अगर यहाँ से हम डिस्टेंस निकालें, अगर यहाँ के बटे एक मान लें और क्रॉस मल्टीप्लाई करें, तो अगर डिस्टेंस निकालनी हो तो किसी की चाल में अगर उसके समय का गुणा कर दें तो वो डिस्टेंस निकल आएगा। यानी कि अगर हम और ये निकालना चाहें कि उसने चार सेकंड में कितना डिस्टेंस चला है उस साउंड ने, यानी कि यहाँ पे साउंड का डिस्टेंस हम फाइंड करें, उस साउंड ने चार सेकंड में कितना डिस्टेंस चला, मतलब चार सेकंड में, और साउंड का स्पीड कितना है। मैं गारंटी से बोल रहा हूँ, अगर ये क्वेश्चन आएगा तो कोष्टक में आपको गिवन रहेगा कि साउंड का जो स्पीड है वो तीन सौ चवालीस है, या जो भी हो तीन सौ चवालीस अगर मैं कंसीडर करूँ यहाँ पे, क्योंकि ये सवाल तीन सौ चवालीस वाला है जिससे आपका ऑप्शन मैच होगा। मैं बता रहा हूँ किस तरह से क्या होगा। आपका ये क्या आ गई, ये वो स्पीड आ गई जो साउंड ने ट्रेवल करी। अब साउंड ने ट्रेवल कितनी करी थी, ये यहाँ पे बच्चा खड़ा हुआ है, ये पहाड़ी है, तो साउंड यहाँ से गया होगा, पटाखा यहाँ पे चला, तो पटाखा चल के साउंड यहाँ गया, फिर वहाँ से रिफ्लेक्ट होके यहाँ पे आया, मतलब एक बार जाना और एक बार आना। ये डिस्टेंस साउंड ने दो बार ट्रेवल करी है, लेकिन हमें बतानी है कि उस ये डिस्टेंस है कितनी इस बच्चे से इस पहाड़ी की। मतलब साउंड ने अगर दो बार तय करी तो, और हमें एक बार केवल डिस्टेंस ही तो बतानी है। अगर पूरी इस स्पीड में इसमें एक जान एक बार आना छुपा है, एक बार जाना छुपा है, मतलब ये ट्वाइस है, यानी कि इसमें अगर दो से डिवाइड कर दें तो वही तो मेरी हो जाएगी डिस्टेंस, यानी कि ये दो से दो कट जाएगा, यानी कि तीन सौ चवालीस का दो गुना करोगे तो छः सौ अट्ठासी मीटर मेरा राइट आंसर हो गया। अब एक कन्फ्यूजन हो सकती है इस क्वेश्चन में कि सर आपने 344 कैसे रख दिया, तो ट्रस्ट मी आप airforce के पेपर में जो क्वेश्चन पेपर होगा उसके ऐसे कोष्टक लगा होगा, उसमें लिखा होगा ध्वनि की चाल बराबर 344, तो ये वेरी कर सकती है। वहाँ पे अगर 340 लिखी है तो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन फ्रेमिंग होगी, 332 भी लिखी है अगर तो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन फ्रेमिंग होगी। इन ऑप्शंस की फ्रेमिंग जिस तरह से उसमें ये 688 राइट आंसर है, जिस तरह से मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि कैसे करना है आपको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ठोस गोला है, सॉलिड स्फीयर है, उसके डायमीटर के अनुदिश जो जड़त्व आघूर्ण मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो क्या होगा? तो दो क्वेश्चन मैं हमेशा फोर्स करता हूँ, याद कर लेना, सॉलिड का और हॉलो का। सॉलिड के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आई है वो क्या होता है, दो बटे पाँच एम आर स्क्वायर। सिमिलरली अगर यहाँ पे बस एक शब्द होता कि खोखला गोला यानी कि हॉलो स्फीयर हो रहा होता तो आंसर हो जाता दो बटे तीन एम आर स्क्वायर। ठीक है, कुछ फॉर्मूले में हम हर उसमें वीडियो में याद करा देता हूँ, तो कुछ छोटे-छोटे अगर एकदम से फॉर्मूले याद करने बैठ जाओगे तो आप बोर हो जाओगे, लेकिन अगर ऐसे हर वीडियो में एक दो एक दो फॉर्मूले याद कर लोगे तो टिल एग्जाम आपको बहुत सारे फॉर्मूलोज का जो कलेक्शन है वो हो जाएगा। अब देखो इसे ध्यान से देखना, एक कैपेसिटेंस सी है, एक कैपेसिटर है आर रेजिस्टेंस वाले, एक वैद्युत बल्ब है एक जिसका प्रेरकत्व शून्य है, ठीक है, इंडक्टेंस जीरो है, को एक परिवर्ती कोणीय आवृत्ति ओमेगा तथा कांस्टेंट आयाम वाले एसी सर्किट से सीरीज क्रम में जोड़ा गया है। तो ओमेगा का मान अगर बढ़ाएंगे तो क्या होगा, बल्ब की जो इंटेंसिटी है वो कम हो जाएगी या बढ़ जाएगी, या कुल जो इम्पीडेंस है वो क्या हो जाएगी, चेंज नहीं होगी, या इम्पीडेंस यानी कि प्रतिबाधा बढ़ जाएगी। अब देखो आपको, आपने ये क्वेश्चन देखा, अगर प्रैक्टिस है, ऐसा क्वेश्चन कभी सॉल्व किया है तभी आप सोच पाओगे, अदरवाइज आप स्किप ही करोगे। अब कैसे सोचना है, इम्पीडेंस का फॉर्मूला जरा क्या बताया था, एक्स सी का square plus R square. Further नहीं लिखेंगे क्योंकि कह रहा है कि जो वो जीरो है प्रेरकत्व, तो ठीक है। तो इससे अगर हम एक्स सी को रिप्लेस करें तो एक्स सी को हम एक बटे ओमेगा सी लिख सकते हैं, एक बटे ओमेगा सी इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि फाइनली हम लिख सकते हैं इम्पीडेंस इज इक्वल टू एक बटे ओमेगा सी का whole square plus R square. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं बताना क्या चाह रहा हूँ, इसमें करना कुछ नहीं था, बस फॉर्मूला पता है तो अब देखो यहाँ पे कंसंट्रेशन करो कि ओमेगा बढ़ रहा है और ओमेगा डिनोमिनेटर है हर में है, मतलब ओमेगा के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इम्पीडेंस, और अगर ओमेगा बढ़ रहा है तो प्रतिबाधा घटेगी, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन तो बिल्कुल कट गया, कह रहा है कि प्रतिबाधा बढ़ जाती है, इम्पीडेंस घटेगा क्योंकि ओमेगा बढ़ रहा है और ओमेगा के इनडायरेक्टली ओमेगा एक बटे नीचे में आ रहा है ना, तो अगर ओमेगा बढ़ रहा है, अब मेरी बात सुनो, अगर ओमेगा बढ़ रहा है तो इम्पीडेंस घटेगा, और इम्पीडेंस क्या होता है, एसी में जो इम्पीडेंस होता है वही तो रेजिस्टेंस ही तो होता है। मतलब अगर रुकावट, रेजिस्टेंस का मतलब प्रतिरोध, रुकावट, और रुकावट अगर कम हो रही है तो फिर उसमें करंट बहुत अच्छे से फ्लो हो पाएगा, और अगर और ज़्यादा फ्लो हो पाएगा, परिपथ में धारा का मान अगर बढ़ेगा तो बल्ब जो है वो दीप्ति उसकी कैसी हो जाएगी, मंद तो हो ही नहीं सकती, अगर करंट बढ़ रहा है तो फिर क्या हो जाएगी, बल्ब की दीप्ति तीव्र हो जाती है। तो गाइज़ ये वर्दी आप लोगों को दिलाने की कसम मैंने खाई है, बस आप लोग अप्रिसिएशन में कमी मत रखना, अप्रिशिएट करते रहना, वीडियो को लाइक कर दिया करो, एक प्यारा सा कमेंट छोड़ दिया करो, बस यही मेरा मोटिवेशन होता है। बाकी एग्जाम तक आपको रियलाइज़ हो जाएगा कि इतनी प्रैक्टिस इस बार करा दूंगा, इस एक महीने में इतनी प्रैक्टिस करा दूंगा कि आप लोगों को कोई क्वेश्चन नया नहीं लगेगा। बस आप लोग अप्रिशिएट करते रहना, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ये सब ज़रूर कर देना। बाकी बस यही है मेरा मोटिवेशन। मिलते हैं कल सुबह फिर एक मॉक टेस्ट के साथ। जय हिंद।